कनेक्शन एक आवश्यक विषय वाणी पीटिया से व्यक्ति को आध्यात्मिक गुरुवार को आवश्यक आदर और सम्मान देने के लिए तैयार रहना चाहिए। उसे अपने गुरु भाइयों से अनावश्यक ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए, बल्कि यदि कोई गॉड ब्रदर कृष्ण चेतना में अधिक प्रबुद्ध और उन्नत है तो व्यक्ति को उसे आध्यात्मिक गुरुवार के लगभग बराबर के रूप में स्वीकार करना चाहिए और ऐसे गॉड ब्रदर को कृष्ण चेतना में आगे बढ़ते हुए देखकर प्रसन्न होना चाहिए। एक भक्त को हमेशा कृष्ण चेतना की शिक्षा देते समय आम जनता के प्रति बहुत दयालु होना चाहिए, क्योंकि माया के चंगुल से बाहर निकलने का यही एकमात्र उपाय है। ये वास्तव में मानवीय कार्य है, क्योंकि उन लोगों पर दया दिखाने का तरीका है जिन्हें इसकी सख्त जरूरत है। शुश्रूषाभिरत शब्द एक ऐसे व्यक्ति को इंगित करता है जो ईमानदारी से आध्यात्मिक गुरुवार की सेवा में संलग्न है। व्यक्ति को आध्यात्मिक गुरुवार को व्यक्तिगत सेवा और सभी प्रकार की सुख सुविधाएं देनी चाहिए। ऐसा करने वाला भक्त भी इस निर्देश को लेने के लिए एक प्रामाणिक उम्मीदवार है। बहिर्जात वैराग्य शब्द का अर्थ है एक ऐसा व्यक्ति जिसने बाहरी और आंतरिक भौतिक प्रवृत्तियों से वैराग्य विकसित कर लिया है। वह न केवल उन गतिविधियों से अलग है जो कृष्ण चेतना से जुड़ी नहीं है, बल्कि उसे आंतरिक रूप से जीवन के भौतिक तरीके से विमुख होना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को ईर्ष्यालु नहीं होना चाहिए और उसे सभी जीवित प्राणियों के कल्याण के बारे में सोचना चाहिए, न केवल मनुष्यों के, बल्कि मनुष्यों के अलावा अन्य जीवित प्राणियों के बारे में भी सोचना चाहिए। जो कुछ भी कृष्ण भावनामृत से जुड़ा नहीं है उसे पाप समझा जाना चाहिए। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स कनेक्शन श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण भगवान bhagavad gita नौ दशमलव दो नौ में कहते हैं, समोहम सर्वभूतेषु न मे द्वेषोऽस्ति न प्रियः। मैं किसी से ईर्ष्या नहीं करता, नहीं मैं किसी का पक्षपात करता हूँ। मैं सभी के लिए समान हूँ। भगवान का परम व्यक्तित्व पक्षपाती नहीं हो सकता, वह सदैव सबके लिए समान है। इसलिए जब देवताओं की कृपा होती है और राक्षसों का वध होता है तो ये उनका पक्षपात नहीं है, बल्कि समय कारक का प्रभाव है। इस संबंध में एक अच्छा उदाहरण यह है कि एक इलेक्ट्रीशियन हीटर और कूलर दोनों को एक ही विद्युत ऊर्जा से जोड़ता है। श्रीमद् भागवत सात दशमलव एक बारह। एक जीवित इकाई हमेशा एक निश्चित मात्रा में बुद्धि से जुड़ी होती है, लेकिन मानव जीवन में जीव को अपनी आध्यात्मिक पहचान के बारे में पूछताछ करनी चाहिए। ये वास्तविक मानव बुद्धि है। ऐसा कहा जाता है कि जो केवल शरीर के प्रति सचेत है वह पशु से बेहतर नहीं है, भले ही वह मनुष्य के रूप में ही क्यों न हो। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो पाँच छब्बीस। महाराज धृतराष्ट्र ने वानप्रस्थ के आदेश को स्वीकार कर लिया और इस चरण में पत्नी को स्वैच्छिक दासी के रूप में रहने की अनुमति है, लेकिन संन्यास चरण में कोई भी पत्नी अपने पूर्व पति के साथ नहीं रह सकती है। एक संन्यासी को सभ्य रूप से मृत व्यक्ति माना जाता है और इसलिए पत्नी अपने पूर्व पति के साथ संबंध के बिना एक सिविल विधवा बन जाती है।
महाराज धृतराष्ट्र ने अपनी वफादार पत्नी को अस्वीकार नहीं किया और उसने अपने जोखिम पर अपने पति का पालन किया। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक तीन तीस। जो व्यक्ति संन्यास ग्रहण करने के लिए बहुत उत्सुक है, जो सांसारिक गतिविधियों से अलग है, जिसे किसी भी प्रकार की भौतिक सुविधाओं की कोई इच्छा नहीं है और जो बार बार जन्म और मृत्यु से बच जाता है, उसे आश्रम कहा जाता है। जब कोई संन्यासी जंगल में एक सुंदर एकांत स्थान पर रहता है और सभी भौतिक इच्छाओं से मुक्त हो जाता है, तो उसे वन कहा जाता है। एक संन्यासी जो हमेशा जंगल में रहता है और स्वर्गीय ग्रहों पर जाने के लिए दुनिया से सभी संबंध त्याग देता है, जहां वह नंदनकानन में रह सकता है, उसे अरण्य कहा जाता है। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला छह दशमलव सात तीन। कृष्ण चेतना आंदोलन से जुड़े सभी भक्तों को वे सभी पुस्तकें अवश्य पढ़नी चाहिए जिनका अनुवाद किया गया है। चैतन्य चरितामृत, श्रीमद् भागवतम, bhagavad gita और अन्य। अन्यथा कुछ समय बाद वे बस खाएंगे, सोएंगे और अपनी स्थिति से नीचे गिर जाएंगे। इस प्रकार वे पारलौकिक आनंद का शाश्वत आनंदमय जीवन प्राप्त करने का अवसर खो देंगे। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला पच्चीस दशमलव दो सात आठ। हमारा पैतृक परिवार भी इसी जिले से आया था और इसी समुदाय का था। कलकत्ता के मल्लिक दो परिवारों में विभाजित हैं, अर्थात सिल परिवार और डी परिवार। डी परिवार के सभी मल्लिक मूल रूप से एक ही परिवार और गोत्र के हैं। हम भी पहले डी परिवार की शाखा से संबंधित थे, जिसके सदस्य मुस्लिम शासकों से घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए थे। उन्हें मल्लिक की उपाधि प्राप्त थी। चैतन्य चरितामृत आदि लीला ग्यारह दशमलव चार एक। भगवान कृष्ण उनसे प्रसन्न थे और चूंकि वे सभी उन्हें अपने पति के रूप में पाना चाहते थे, उन्होंने उनसे कहा, मेरी प्यारी लड़कियों, मुझे पता है कि तुम मेरे लिए क्या चाहती हो और तुम देवी कात्यायनी की पूजा क्यों करती हो, और मैं इसे पूरी तरह से स्वीकार करता हूँ। आपका कार्य, जिस किसी की पूर्ण चेतना हमेशा मुझ में लीन रहती है, भले ही वे वासना में हो, वह ऊंचा है। जिस प्रकार भुना हुआ बीज फल नहीं दे सकता, उसी प्रकार मेरी प्रेमपूर्ण सेवा के संबंध में कोई भी इच्छा सामान्य कर्म की तरह कोई फलदायी परिणाम नहीं दे सकती है। कृष्ण ग्रंथ अध्याय बाईस। जहाँ तक शरीर की रक्षा करने या समाज और राज्य के नियमों का पालन करने की बात है, निश्चित रूप से सशर्त जीवन के संबंध में भक्तों के लिए भी अलग अलग गतिविधियां हैं और ऐसी गतिविधियों को सशर्त कहा जाता है। इनके अलावा जो जीव अपनी आध्यात्मिक प्रकृति के प्रति पूरी तरह से सचेत है और कृष्ण चेतना या भगवान की भक्ति सेवा में लगा हुआ है, उसकी गतिविधियां दिव्य कहलाती हैं। ऐसी गतिविधियां उनके संवैधानिक पद पर की जाती हैं और उन्हें तकनीकी रूप से भक्ति सेवा कहा जाता है। bhagavad gita नौ दशमलव तीन शून्य।